Everyone, welcome back to my channel. Hope all are you doing good. और दिल से दुआ करती हूँ आप अपने घर में खुश होंगे, खुशहाल होंगे, मज़े से होंगे। जैसे कि navratri हैं और नवरात्रों में अगर आप मेरी तरह नौ दिन का व्रत रखते हैं या घर पर भी कोई भी रखता है तो हमें काफ़ी सारे फलहार बनाने की ज़रूरत होती है। उसमें कुछ ऐसी मिठाइयाँ भी होती हैं, अगर हम होम हवन या घर में कोई पूजा कराते हैं जिसको आप प्रसाद की तरह बांट सकें और navratri में उसका भोग भी लगा सके। तो गाइज, मैंने घर पर ही एक बहुत ही अच्छी मिठाई बनाने की कोशिश की है जो बहुत ही कम समय में बन जाती है, लाजवाब स्वादिष्ट लगने के साथ साथ पौष्टिक भी है। खाने के लिए ही नहीं, अगर आपके घर में कोई होम हवन होने वाला है तो आप उसको प्रसाद की तरह बांट सकते हैं और सबको ये मिठाई बहुत ज्यादा पसंद आने वाली है। ज्यादा बड़ी वीडियो ना करते हुए फटाफट से मैं आपको ये मिठाई, ये प्रसाद आपको बनाना सिखा देती हूँ और वीडियो करती हूँ स्टार्ट।
तो जी ये मिठाई मैं आज आपके सामने बनाने वाली हूँ और इसको आप खुला भी रख सकते हैं, मतलब लड्डू बनाने की आपको ज़रूरत नहीं है और प्रसाद की तरह आप इसे खुला भी बना सकते हैं। बट मैंने इनके छोटे-छोटे लड्डू बनाए हैं और बहुत ही स्वादिष्ट लगने के साथ-साथ ये बहुत ही जल्दी बनने वाली है।
तो गाइज़, इसमें मुझे ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मेरे ड्राई फ्रूट्स जो हमेशा मेरे फ्रिज में रखे हुए होते हैं, जैसे ऑलरेडी सर्दी गई है तो इसमें मैंने अखरोट, बादाम और मखाने, काजू, किशमिश और साथ में सूखा गोला जो हमेशा फ्रिज में होता है उसको कद्दूकस कर लिया है। तो ये थोड़ी सी चीज़ें हैं जो आपको यूज़ करनी है। उसके साथ मैंने ये खोवा लिया है। खोवे को मैंने नाइट में थोड़ा सा हल्का भूरा करके भून लिया था, तो ये लगभग 750 ग्राम है। अब हम साफ़ कढ़ाई रखेंगे, उसमें लगभग एक टेबल स्पून हमें देसी घी यूज़ करना है। केवल टेबल वन टेबल स्पून आपको यूज़ करना है गाइस। और इसमें आप हल्का भूरे रंग का जो भी इक्वल चीज़ें हैं जैसे काजू, बादाम, अखरोट, आप इनको एक साथ ही तल सकते हैं और तलकर एक तरफ रख दीजिएगा। इसके बाद आप थोड़ी सी जो मैंने किशमिश ली है उन किशमिश को भी मैं हल्का सा इनको तल लूँगी। इससे क्या आता है कि आपकी जो किशमिश है इसमें सॉफ्टनेस आ जाती है गाइस। और सबसे लास्ट में जो थोड़ा सा मेरा घी बचा हुआ है उसमें मैं मखानों को तल लूँगी। तो देखिए मेरी कढ़ाई का पूरा घी ख़त्म हो गया है और इनको भी मैं उसके साथ ही एक प्लेट में रख लूँगी। अब इनको थोड़ा सा हल्का सा आपको ठंडा होने देना है। इसके साथ मैंने तिल को भी हल्का सा भूना है और गोले को मैंने ऐसे ही छोड़ दिया है। अब क्या है, हम किसी बड़े बर्तन में आ, अपने पूरे खोवे को यानी मावे को ट्रांसफ़र कर लेंगे। इनको हल्के हाथों से आपको अच्छे से मैश करना है। अगर आपका फ्रिज में रखा हुआ है तो गांठें थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती हैं, बट मेरा बाहर ही रखा हुआ था तो गांठें ज़्यादा नहीं हुई, तो इसमें सॉफ्टनेस बनी हुई थी तो बहुत जल्दी मैश हो गया, ताकि ये अच्छे से सभी चीज़ों में मिक्स हो जाएगा। अब मैंने सभी ड्राई फ्रूटों को दरदरा सा पीस लिया है और मैं इसे किसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर दूंगी गाइस।
इनको भी मैंने दरदरा पीस लिया और वो भी आ, मैं इसी में मिक्स कर दूँगी, यानी इसी में ट्रांसफ़र कर दूँगी। उसके साथ साथ अब हमें क्या करना है, इन सभी चीज़ों को हमें खोवे में मिलाना है। तो इसमें मैंने गोला जो अलग से रखा हुआ था वो, देन जो मैंने तिल भुने थे वो भी मैं इसमें मिक्स करने वाली हूँ। अब हम बूरा का मेज़रमेंट बताती हूँ। मैंने यहाँ पर दो कटोरी बूरा लिया, यानी ढाई ढाई सौ ग्राम लगभग एक कटोरी में आती है। तो मैंने 500 ग्राम पिसी हुई चीनी भी यूज़ कर सकते हैं, मैंने यहाँ पर बूरा का यूज़ किया है।
और लास्ट में गाइस मैंने यहाँ पर बारीक कटे हुए पिस्ता भी यूज़ किए हैं, चाहे तो आप इन्हें स्किप भी कर सकते हैं। मीठा गाइस आप अपने स्वाद अनुसार रख सकते हैं। अगर आपको मीठा ज़्यादा पसंद है तो आप बराबर का भी ऐड कर सकते हैं, और नहीं तो आप मेरी तरह मीठा कम खाना पसंद करते हैं तो आप कम ही मीठा ऐड कर सकते हैं। अब आप इसका हल्के हाथों से बहुत छोटे-छोटे से लड्डू बना लीजिए, और नहीं तो जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताया था, आप इसे खुला भी फलहार में यूज़ कर सकते हैं। तो मैं इनके सभी के लड्डू बनाकर रख लूँगी। तो ये देखिए मैंने तो अपने सभी लड्डू बनाकर रख लिए हैं। अगर आप दिन में एक लड्डू भी खाते हैं तो गाइस खाने में स्वादिष्ट लगने के साथ-साथ ये आपको पूरे दिन एनर्जी भी देने वाले हैं।
तो गाइस बन गए ना कुछ ही मिनटों में इतने swadist laddo, वो भी व्रत के लिए। अगर आप बाहर का नहीं खाना चाहते हैं तो आप अपने घर में बनाइए, खाइए, खिलाइए और इसे आप अपने होम हवन में भी आप इन्हें प्रसाद की तरह बांट सकते हैं।
तो मिलती हूँ फिर से एक नेक्स्ट और ब्यूटीफुल और यूज़फुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए keep watching, till then take care and bye bye.